अविश्कार दोस्तों क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस देश के अंदर भैका वाता वरान बना दिया है चैसे चुनाओ आयुक्तों कि न्यूक्ति हो या किसी और चीच की ब्यूस्ता हो उन सम्मेस आज नरेंद्र मोदी ही सब कुछ कर रहे हैं तो क्या जो वो कह केते हैं एक अकेला सब पर भारी सच मुझ वो देश पर भारी पड़ा है और जिस तरीके से इलेक्ट्रोन बॉन्ड का सच सामने आया है उस सच के बाद आपको नहीं लगता कि यह लूट यह वसूली यह धंधा यह दलाली यह रिस्वत खोरी का पूरा खेल रहा है कब हुए आज इसी पर बात केंद्रित करूँगा क्योंकि राहुल गादी से लेके पूरी कॉंग्रेस इस पर सवाल उठा रही निशित प्रूप से इलेक्ट्रोन बॉन्ड से पैसा लिया गया सुबूत आ गया किस पार्टी को कितना मिला वह भी सबूत आ गया दो साल का रिकार्ड नहीं दिया गया जिसमें धाई हजार करोन उपया वसूल आ गया और वो जो धाई हजार करोन उपया वसूल आ गया उसमें कौन कौन लोग है उनका रिकार्ड क्यों नहीं दिया गया यह सारी चीजें सामने हैं जब यह सारी चीजें सामने हो क्योंकि तमाम सारे लोग सवाल पूछते हैं क्या कि इसमें अडानी का नाम क्यों नहीं इसमें अम्मानी का नाम क्यों नहीं इसमें इसका नाम क्य किके से कैसे operate कर रहे थे और उनको यहां से ही पैसा देने की जरूरत ही नहीं वो तो अपना प्लेन भी दे रहे हैं अपनी दूसरी व्यवस्ताइं भी दे रहे हैं उनका तो पैसा दूसरे मोड्स से तर्नोरा सिर्फ यही पैसा नहीं होता है इसलिए यह भी समझने की ज़रूत है तो चलिए आज मैं सुरुवात करता हूं आप याद करिए 25 दिसंबर 2015 उस तारीक को अचानक भारत के वाई सेना का हेलिकॉप्टर उड़ता है वो जा कहीं और रहा होता है और वो अचानक जाकर के लाहौर में उतर जाता है लाहौर में उतरता है वहां के प्रधान मंत्री के हां हमारे प्रधान मंत्री पहुंच जाते हैं गले लगते हैं उनकी मा को प्राम करते हैं साल पहनाते हैं और न जाने क्या-क्या चर्चा होती है भोजन होता है तमाम चीजे होती प्रोटोकाल एक होता है उस प्रोटोकाल का सारा नार्म तूट जाते है यह कहके जो गोधी मीडिया है चरणचुमक मीडिया है वो बखान करने लगता देखो नरेन मोधी दी थी जिनों ने इस देश की सीमाएं बचाने के लिए कुर्वानिया दी यह उनके मुह पर तमाचा मारा जा रहा था सरे आम मारा जा अभी हाल नहीं आरेसस के जो संग प्रमुख है वो मोहन भागवत कहते हैं कि कि पाकिस्तान तो हमारा भाई है हमने कब कहा दुस्मान दुस्मान तो आप नहीं कहा था आपने ही बाटने की बात करी आपने ही कहा था कि हम एक साथ नहीं रह सकते 1937 से लगातार चिलाते आए हर प्रस्ताव आप लोगों ने पास किया इसी और ने तो नहीं किया इतना मजबूर किया कि जो केंदरी समित थी उस समित के बड़े भारे उसमें विरोत पैदा किया और नतीशतन भारत को दो टुकड़े होने तो वो मुस्लिम लीक के साथ में मिल के सरकार चलाने वाले आप थे और तोड़ने वाले आप थे तो फिर पाकिस्तान को दुस्मन किस ने बना दी आप ने और जब आपने दुस्मन मनाया तो दुस्मन के हाँ क्यों पहुंचे बड़े दिनों से इस सवाल को तलासा जा रहा इसका जवाब बताताँ、 प्रधानमंतरी वहां से चले आते हैं, वो ऐसे ही, जैसे ही प्रधानमंतरी भारत में आते हैं, उसी के साथ साथ, वहां से पाकिस्तान की ISI के एजेंट्स जो हैं कमांडोज हमारे यहां आ जाते हैं और जो कमांडोज आते हैं वो वाई उसेना के सब उसे अहम सेंटर पठान कोट सेंटर वे जो एर बेस है जहां से हम चाइना को रन करते हैं जहां से हम पाकिस्तान को रन करते हैं वहाँ पर आकर के दो जन्वरी को की रात एक दो की जन्वरी की रात अटेक कर देते हैं हम जश्न में नहीं साल के डूबे होते हैं और हमारे यहाँ अटेक हो जाता है और उसके बाद हिंदुस्तान के लिए इससे ज्यादा सर्मनाग बात कोई नहीं हो सकती कि वह चौशक घंटे हमारे उस एयर बेस पर कब जा रते हैं यानि करीब करीब तीन दे हम उन तीन दिन कुछ नहीं कर पाते हैं और वहाँ पर जितना हमारा सारा खुफिया का ऑपरेशन का सारी चीज रहती है वह उनके हाथ लग जाती है और उसके बाद वो निकल लेते हैं हमारे तमाम सैनिक मरते हैं हमारे तमाम सेंटर्स प्रभावित होते हैं कैसे उसी के साथ ये chronology समझे जो मिद्सा क्रोनोलाजी समझा वो समझे इस तरह से इस पूरे खेल को देखे और उसके बाद हमारी क्या इस्तिती होते हैं उसके बाद लगातार ऐसी घटनाएं होती हैं जो हमारे देश के लिए समस्या पैदा करने वाली है हमारी आरन मीस से लएके जिस भी आगर वहां पर हमारे अर्दस्टानि क्षेंच ऑदर्चन में आ जाथा है वो धीर से भाटने लगता है इदर उदर इधर करता है कभी टर्व करता है कभी र希望 कहएं सारी चीजिये आ जाती कभी उत्राखंड में कभी लगदात में तो फेल चलता है इसके बाद में 2019 के चुनाव में हमने देखा तो क्या प्रधान मंत्री वहां गए थे और वहां के प्रधान मंत्री के साथ जहां पर ISI के भी चीप मौजूद थे वहां पर क्या बैठक हुई क्या चर्चा हुई कि यही अचानक साथ साथ हो आप तो गले लगके आए हमला कराने के लिए आमंत्रित करके तो नहीं आए बहरा जो भी सच हो अब आता है कि जिस तरीके से चुनाव बांड में पैसे आए तमाम सारे उन जगहों से पैसे आए हैं जो देश के भी खिलाफ काम कर रहे हैं जो काम भी कर रहे हैं मुनाफा भी कमा रहे हैं और देश को नुक्सान भी कर रहे हैं कहीं सेल कमपनीज के जड़िए कहीं किसी भी जड़िए सब से अधिक कंपनियां वो है जिनके हाँ ED की रेट बढ़ी और उस ED की रेट के कारण वहाँ पर पैसा दिया गया और उसके सारे उदारा मौझूद है कि किस तरीके से हुआ कुछ कंपनियों के नाम ले जाहेंगे कि किस तरह की मोडस अप्रेंडी थी आप समझेए इसमें छह सालों में जो लिए गये उसमें छह में से पांच साल के याक्ट ले दिये गए और धाई अजार करोन का जैसे मैं बता चुका हूं नहीं दिये गए इसमें जितनी पारदरसी बताकरते हैं चोड़ी नहीं तो च्वाते क्यों लेकिन हर जाच को च्शिपाना चाहेंगे शहेंगे शक्ताक करते हमिसल्फ किया बत एक टीन से करत lle ने 502 दंदा लाला सिस्टम चलता है इसके पहले जिस तरीके से वीजेपी ने उन कमपनियों को च्म के पैसा दिया जिनको मलब BJP को उन्हों ने दिया जिनका EDCBI income tax की rate पड़ी और च्छापे के तुरंत बात दिया यह भी होता कि ज्यादा देर में देते तब समझ में आता है तुरंत देर है च्छापा पड़ा दिया उसके बाद में case close हो गया तो ऐसी इसके बाद में जिस तरह से सारी चीजें आई उसके बाद में आता है कि DLF के यहाँ 25 जनवरी को 2019 को च्छापा पड़ा CBI का और उसके बाद में उन्होंने तुरंत जो है दे दिया चुनाओ बॉन्ड खरीद लिये इसके बाद में टी आई वीटीज लेट पर पड़ा च्छापा और उनके च्छापा पड़ने के बाद जो है फरवरी में च्छापा पड़ा और उन्होंने उसके बाद दे दिया यह भी 2019 में इसी तरीके से अभी आप देख रहे हैं उत्तराखंड में जो टनल बना रही थी जिसके उपर को कोई कादवाई नहीं हो रही थी कोई FIR नहीं हो रही कंपनी के उसके MD खिला उसको कैसे उसे 18 अपरेल 2019 और 20 अक्टूबर 2022 को कंपनी ने 90 करोर के बांट खरीदे समझ लीजिया इसके बाद में United जो है यह है फास्फोरस है इसने खरीदा और इसने 13 जन्वरी 2020 को इसके income tax के चापे पड़े और इसने दे दिया इसी तरीके से IFB पर जो है GST का चापा पड़ा और उसके बाद में उसने पैसा दे दिया इसी तरीके से यसोदा हास्पिटल हास्पिटल है हास्पिटल में तो कोई ऐसा वो नहीं होता है और इतनी का यह हास्पिटल क्यों देता है पुरोना काल में जब यह सारी इस्थिती थी आप हम सब रो रहे थे उस वक्त में उस हास्पिटल ने 162 करोन रुपया दिया 162 करोन क्यों दिया भाई इसके बाद में इसी तरीके से हेट्रीट्रक्स है लैफ्स है उसने जिस तरीके से उसके आइंकम टैक्स की रेड हुई और उसके बाद में वो दे गया उसके बाद में जो है हलतिया इंजिनियरिंग है उसने उसके आँ CBI की रेड हुई और वो जो है पैसा दे गया इसके बाद में चन्नई में गेर वुट्स है ग्रीन वुट्स उसके आँ पड़ा और उसने जाकर के मौन खरीद लिए इसी तरीके से हीरो मोटर्स उसके आँ चापा पड़ा और उसके बाद में ओ दे गया इसी तरीके से फ्यूचर गेमिंग एंड होटल सर्विसे इसका आप आफिस हेड आफिस सर्च कर लीजेगा इसके पास में पैसे ही नहीं है कि हेड आफिस तक अपना बनवाले इस दसा की कंपनी जिसकी अपनी नेट वर्थ नहीं है वो जाकर के लगातार देते देते तेरा सो करोन उपया दे दे शूची इतना पैसा कहां से आ गया इस पर चार सो नो करोन उपय की एडी ने अटेजमेंट की थी जिस पर सो करोन उपया तुरन दे दिया इसके बाद में जिंदल स्टील्स एंड पावर इस पर भी छापा पड़ा इडी की रेड हुई और ये आकर के दे आए इसके बाद में माइक्रो लैब है इस पर इंकम टैक्स की रेड हुई ये दे आए इसके बाद में NCCA कंपनी है उस पर इंकम टैक्स की रेड हुई वो दे आए कलपतरूप प्रोजेक्ट है उस इस पर पढ़ी income tax की rate वो दे आए, इसके बाद में city sign electrical है, इस पर rate पढ़ी वो दे आए, फिर इसी तरीके से अरबिंदो pharma है, इस पर पढ़ी ये दे आए, इसके बाद में mega engineering इस पर पढ़ी और इन पर यही नहीं, इनको जो है 14,400 क्रोन उपया का project दिया, इसे संसम में बता आया, खुद भूदल परिवान मंतरी नितिन गटकरी ले, और साहब ये आकर के देगा इतनी भाली भरकम रकम, तो ये समझे, serum institute सब को यानता है, हम लोगों ने तमाम vaccine लगवाई है, इन से था, ये जो है धंदे का दे आए, बावन करोन उपया, इसके बाद में वेदानता अनिलागरवाल बहुत खास है निरेंद मोदी के, वो दे आए, इसी तरह टोरेंट पावर गुजरात की है, वो दे आई, इसी बाद में IRB निफरा है, वो दे आई, 6000 करोन का इसे प्रोजेक्ट मिला, इसके बाद में APM को इंफरा ये दे आई, दो दर्जन मैं आपको बता इसके अलाबा बहुत हैं, कई सीमेंट के हैं, कई उसके हैं, और इसमें से मित्तल हैं, मित्तल ग्रूप है, तो ये तीन दर्जन की दो लिस्ट मैं इस तरह से बता रहा हूं, और हालत ये है, कि इसी तरह का खेल चलता है, और ये खेल ऐसे ही नहीं है, इस खेल को समझने वा कहीं आप से, जैसे गली के गुंडे होते थे, इलाके में दुकान चलाने वालों गए, इतना तुम्हें देना, इतना तुम्हें, नहीं तो काम नहीं करने दे, ये नहीं करने दे, इस तरह की इस्थितियां, और जब इस तरह की इस्थितियां हों, तो निश्चित रूप से बहे का वातावरण बन ता है वह है बहे का वातावरण बनाया आज Neren Z będin केरल में बोल रह Lawrence बोल रहे हैं कि राज जिकी जंता भैसे त्रस्त है और बदलाओ की मान कर रहे हैं साब यह आप कहा के लिए कऱए केरल के लिए या पूरे देश के क्योंकि लोकसवा के चुनाओ के साथ में, पुछ राजियों के भी चुनाओ और उस बदलाओ की बात हो रही, और वो बदलाओ हो रहा है, मांग हो रही है कि आपने जिन लोगों को जिस तरीके से दबाया है, जिस तरीके से किया है, वो बदलाओ की बात कर रहे है किसान बदलाओ की बात कर रहा है, यूबा बदलाओ की बात कर रहा है, महिलाएं बदलाओ की बात कर रहा है, पिछले बदलाओ की बात कर रहा है, दलित बदलाओ की बात कर रहा है, आदिवासी बदलाओ की बात कर रहा है, तो बदलाओ की बात तो सब जगे हो, और जो हालत आ आप इससे समझ सकते हैं इस तरह की इस्तिती हो रही उन जब हो जहां पर बताते हैं कि जाने कितने पार बाली गणित बताते हैं इसी तरीके से पाकिस्तानी और दूसरे कनेक्शन भी सामने आ रहे हैं इसमें कि किस तरह से 22,217 करोन उपया का जो इलेक्टरल बांड लिये गया और उनमें जिस तरीके से मांड के पीछे कानी है वो अपने आपने समझ में आता है गेमिंग कंपनी का मैं बताई चुका हूँ कि जिस तरह की हालत है तो ये जनतंत्र की हत्या करने वाले में मीडिया भी सामिल ये मीडिया संस्थानों ने जिस तरीके से काम किया है और जिस तरीके से इसको ढखने का काम किया है तो ये मेनिस्ट्रीम मीडिया लोगतंत्र की ह अत्या में सामिल है जो अपने आपको चौथा इस्तम होने का दम भरता है तो यह इसके बाद में जिस तरह ऐसे कि जैसे पहले होता था गली के गुंडे ब्यापारियों को परेशान करते थे ब्यापार में सहूलियत के लिए सुरक्षा के लिए और इस बात के लिए कि देखो दूसरा आएगा तो हम बचाएंगे पैसा देऊ इसके बाद में तो वो रंगा बिल्ला वाला जो खेल चला है वो रंगा बिल्ला Straight समझे तो उस तरीके से होता है तो इसी लिए सारी सवाल आते हैं कि आखित इस तरह का पूरा खेल क्यों है और क्यों किया जाएगा ना खाऊंगा ना खाने दूँगा की बात कहते थे और इस्तिती ये है कि अकेले खाऊंगा तुमको खाने नहीं दूँगा सब को बाकी बनके आजाईए तो इस तरह ऐसे है और खुलासे में जो सारी बाते कहते थे इसको लेके बड़ी सारी बाते आई अज जब सुप्रीम कोर्ट में बहस हुई तो इसी को लेके हुई कि आप जहां टूजी और दूसरे गोटालों की बात करते थे वहां पर तो F.I.R.B. दर्ज क की तद्कालीन सरकार ने कॉंग्रस सरकार ने गिरफतारी भी की जाच भी की और अदालत को बताया सारा फैब आपके समय में उसकी पैर भी होनी थी आपके समय में कहा गया नहीं हमारे पास कोई सबूर आपने और नतीज तर्द कोर्ट ने उसे कहा कि हां लेकिन आपने तो इतने बड़े बड़े गोटाले कर दिये जिन पर आप जाच करने को तयार है न बोलने को तयार तो जब यह दसा हो तो निश्चित उससे सवाल जब यूपी में सिपाई की भरती का परिच्छा लीक होता है तो साब कनेक्शन क्या मिलता है कि उसका पूरा जो लीक करने का का गुजरात ने बैठ के किया गया और गुजरात में इस परिच्छाएं हुई है सब के पेपर लीक हुए गुजरात से ही कनेक्शन जुड़ा हुआ है जो पेपर लीक हुआ राजस्थान में जिसको लेके बाज़्पाने इतना सोल बचे है तो सारे में भारतिये जनता पार् गुजरात के आप ब्यापानियों से बात कीजिएगा, वहां इसी तरीके की वसूली का क्राइब, तो चोटे इस तर पे होता है, अब देश इस तर पर होता है, और उसके बाद, उसे निरेटिव में बदलने के लिए कहा जाता कि पाकिस्टान को ये, चीन को ये, और वहीं ची आइलेंड, उसका लाप किसे मिलेगा, आप तो नहीं आएंगे, इतना फाल्तु टाइन तो नहीं है आपके पास, तो वो वास्तों में नार्थीष्ट को चाइना के पूरे रडार पे खड़ा कर देने का के, इस लिए इस तरह के के, इसलिए आज चिंता कभी से, यहीं विस सब्सक्राइशन और मोदी की एक्टिविटी और यह सारी चीजे चेक करने वाली हैं कि कैसे कैसे उनके किन किन एजेंसियों से संपर्क और उनके जरी वो क्या ठेल करते हैं, चुनाओ जीतने के लिए भी उनका इस्तेमाल करते हैं, यह सारी चीजे अब सामने आने लगी, ज चवाब तो आपको देना, चै